दूधी अपने आप में अत्यंत औषधीय गुणों से भरपूर है। ये निश्चित रूप से अनेक रोगों में यह बहुत कारगर औषध है और यह दूधी गंजों के लिए भी एक आशा की किरण है। दूधी का रस निकाल करके, कनर के पत्तों का रस दोनों को निकाल करके बराबर मात्रा में मिला करके और बालों के जड़ में रगड़िए आप, बाल के टूटना झड़ना ये सब खत्म हो जाएगा दूधी के प्रयोग के द्वारा। हालांकि वहाँ थोड़े थोड़े दाने हो सकते हैं, इसका ध्यान रखें। फिंसी हो स्किन में यदि कनेर का रस अनुकूल ना पड़े तो आप उसका प्रयोग ना करें। दूधी बहुत ही कारगर है, बहुत ही रामबाण है आपके बाल झड़ने के लिए, बालों के रोगों के लिए। इसका रस निकालिए और बालों के जड़ में लगाइए, बाल होंगे सुंदर, घने, मजबूत और हमेशा रहेंगे बाल आपके हरे भरे, आप नहीं होंगे कभी गंजे। तो इसके लिए इस दूधी का प्रयोग आप कर सकते हैं। और इसका एक और प्रयोग है, हालांकि हमने संतों से सुना, कई लोगों से सुना, अभी हमने कुछ रोगियों पर ज़्यादा प्रयोग नहीं किया क्योंकि यह थोड़ा सा जटिल प्रयोग है, फिर भी आप प्रयोग करके आप हमें सूचित कर सकते हैं। मुझे कुछ संतों ने बड़े दृढ़ विश्वास के साथ, आत्मविश्वास के साथ इस प्रयोग को बताया कि दूधी के दूध को निकाल करके आप सलाका में एक किसी भी रुई में वो करके एक दो बूंद सिर्फ दिन में एक बार आंख में टपका देते हैं तो रतौंधी जैसी जो बीमारी है वो इससे ठीक हो जाती है। वह लगती बहुत है, उन्होंने कहा कि इतनी लगती है थोड़ी देर उनको सहन करना पड़ेगा, परंतु कुछ दिन करने से सिर्फ दिन में एक बार डालना है, रतौंधी जैसी व्याधि से हमेशा के लिए मिलती है इससे मुक्ति। निश्चित रूप से यह बहुत ही गुणकारी द्रव्य है। सरल जो प्रयोग हैं हम उनका प्रयोग कर सकते हैं।